Hello friends, welcome to our channel. हम बात करने वाले हैं वारे रिन्यूएबल्स टेक्नोलॉजीज़ के बारे में। करंटली हम डेली चार्ट पर हैं। डेली चार्ट पर देखें, मैंने आपको करीब इस लेवल के आसपास जब ये बाइंग के लिए जा रहा था तभी आपको कहा था कि 2000 के ऊपर जाने के चांसेस मुझे बहुत कम लगते हैं। 2000 से आपको एक सेलिंग देखने के लिए मिल सकता है, तो आपको एक परफेक्ट एग्जिट मिल रहा है अगर आपने ऑलरेडी इसमें फंसे हुए हैं। आपने कहीं पर भी यहाँ पर कहीं पर बाय किया था, इन लेवल्स के आसपास कहीं पर ये सोचकर बाय कर लिया है कि बाय ऑन डिप करते हैं, तो यहाँ पर आपको एक अच्छा एग्जिट मिल रहा है। तो 2000 के आसपास आप एग्जिट प्लान कर सकते हो अगर आपने शॉर्ट टर्म बाय किया हुआ है। मैं सिर्फ शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग की बात कर रहा हूँ, ठीक है, एक, एक चीज़ याद रखिएगा। तो वहाँ पर अगर आप देखो 2000 का लेवल, वहाँ से नेगेटिव बनना स्टार्ट हुआ। जिस दिन कैंडल बना फिर मैंने आपको वीडियो दिया कि जो मैंने कहा था वो मोमेंटम ऑलरेडी आपको दिखना स्टार्ट हो गया है। तो अब इसको गलती से भी होल्ड करने का मत प्लान करिएगा। बहुत कम टाइम में आपको यहाँ पर 1600 या जो 1650 का ये वाला जो रेंज है ये देखने के लिए मिलेगा। ये वाला लेवल जब हम ब्रेकडाउन करके निकलते हैं तो एक ब्रेकडाउन आएगा 1500 के आसपास और then हम इसके ऑलमोस्ट बॉटम तक जा सकते हैं, जो कि ऑलरेडी एक बार रिटेस्ट हो चुका है। तो हो सकता है सेकंड टाइम रिटेस्ट करके बाउंस करे और फिर इसका भी आपको ब्रेकडाउन देखने के लिए मिल जाए। तो शॉर्ट टाइम फ्रेम में स्टॉक में बहुत ज़्यादा मोमेंटम मत प्लान करिएगा। होगा तो इस टाइप का पंप एंड डंप हो जाएगा, लेकिन बाकी नॉर्मली मोमेंटम आपको मिलने के चांसेस बहुत कम है। तो अगर कहीं फंस जाते हो तो हो सकता है कि बहुत टाइम तक ना निकल पाओ, जैसे कि ये कंडीशन बना था। अब यहाँ पर जब सेलिंग आया और ये जब रिवर्सल आया तो बहुत सारे लोगों ने यहाँ पर बाय किया हुआ, लेकिन उसके बाद से अगर आप देखोगे तो इसके बाद कोई भी आपको एग्जिट वहाँ पर नहीं मिला है इन लेवल्स के आसपास, ठीक है। सेम कंडीशन में अभी है मार्केट, अभी भी अगर आप देखो तो इसी टाइप का बाउंस फिर आ गया यहाँ पर ये, और अभी जैसा सेलिंग जा रहा है अगेन अगर आप, आप देखोगे तो ये सेम मोमेंटम है, ठीक है। जैसे यहाँ पर हुआ था, सपोर्ट लिया इस लेवल का, बाउंस किया, फिर वहाँ से सेलिंग आया, फिर अपने सेकंड लेवल से बाउंस किया और फिर वहाँ से फॉल कर गया। अभी भी सेम है, यहाँ से बाउंस किया है, फिर सेलिंग आया, हो सकता है बाउंस करके फिर इसको फॉल कर दे, ब्रेक कर दे, ठीक है। तो मैं डरा नहीं रहा हूँ आपको, मैं एक नॉर्मल प्राइस बता रहा हूँ जैसा चलता हुआ आ रहा है। तो इसलिए बोल रहा हूँ कि शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग मत प्लान करिएगा इसमें। और मैंने स्टार्टिंग में भी कहा था, अभी भी बोल रहा हूँ, बॉटम में भी कहा था, ठीक है। बॉटम से मूव कर गया तभी भी सेम चीज़ ही रिपीट कर रहा हूँ यहाँ पर। इस स्टॉक में शॉर्ट टर्म बाइंग नहीं बनता है। इस टाइप के स्टॉक्स में जो सर्किट में चलते हैं, जिनमें मोमेंटम का बहुत ज़्यादा कन्फर्मेशन नहीं है, ऐसे स्टॉक्स में शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग नहीं होता है। आप गैम्बलिंग कर रहे हो, शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग नहीं है। शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग आप एक प्राइजेशन के ऊपर करते हो, किसी अच्छे व्यू के ऊपर करते हो, ना कि इस टाइप पर कि नहीं ये तो ऊपर ही जाएगा। ये ऑलरेडी स्टॉक अगर आप देखोगे तो काफ़ी अच्छा करेक्शन दे चुका है। और अगर आप ये सोच रहे हो कि जैसा सेलिंग में आया वैसा रिकवर कर जाएगा तो बहुत गलत है। 55% 57% डाउन है टॉप से, तो समझ आना चाहिए आपको कि सिक्सटी परसेंट के आसपास कोई स्टॉक डाउन है तो क्यों डाउन है, क्या रीज़न है उसके पीछे, राइट। तो आपको अगर इतना भी नॉलेज नहीं है कि स्टॉक में पंप एंड डंप कैसा होता है तो फिर कोई मतलब नहीं है ट्रेड करने का मार्केट में। आपको करीब छः महीने का मार्केट दिख रहा है ऑलरेडी, छः से ज़्यादा महीने का मार्केट, छः महीने में साठ परसेंट स्टॉक डाउन आ चुका है। और अगर आप अभी भी सोच रहे हो कि नहीं ये तो मतलब पता नहीं कुछ बहुत अच्छा ही स्टॉक है और इसीलिए हम बाय करेंगे ये वो, कोई मतलब नहीं बनता है। साठ परसेंट स्टॉक डाउन है। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग के लिए अच्छा नहीं, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग के लिए अच्छा है, शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग के लिए अच्छा नहीं है। क्यों? क्योंकि पंप एंड डंप हुआ है। ये आपका मोमेंटम जो है ये पंप एंड डंप मोमेंटम है, ये आपके सोच रहा है, आपने बाय किया है, ये आपके बाय करने से सर्किट लगा है इसमें, तो ये चीज़ें हमें समझ आनी चाहिए कि मोमेंटम कैसे बना है और क्यों बना है, क्या रीज़न है उसके पीछे, ठीक है। तो ये चीज़ें समझो कैसे प्रमोट होता है, कैसे चीज़ें होती हैं, बहुत ज़्यादा बोला नहीं जा सकता उस पर, लेकिन कम से कम कुछ आ, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमें खुद से भी समझ आनी चाहिए। ये पूरा पंप एंड डंप मोमेंटम है और पंप एंड डंप मोमेंटम के साथ एक चीज़ है कि अगर नॉर्मल अच्छा स्टॉक है, जैसे ये स्टॉक है फंडामेंटली अच्छा है, ठीक ठाक है, तो सत्तर परसेंट अस्सी परसेंट तक करेक्ट होगा। जो फंडामेंटली अच्छे नहीं होते हैं वो एक सौ बीस परसेंट तक भी करेक्ट कर जाते हैं। एक सौ बीस परसेंट मतलब मोमेंटम के अकॉर्डिंग, जैसे मोमेंटम यहाँ से स्टार्ट हुआ बारह सौ के लेवल से, ठीक है, और एक एग्जाम्पल के लिए मान लो कि ऊपर गया चौबीस सौ के लेवल तक, ठीक है, एक एग्जाम्पल के लिए मान लो चौबीस सौ तक ही गया, तो कितने पॉइंट गया, बारह सौ पॉइंट गया, राइट। तो ये मोमेंटम कितना बना, हंड्रेड परसेंट बना, ठीक है, हंड्रेड परसेंट बना ये वाला मोमेंटम। तो ये पहले हंड्रेड परसेंट फॉल होगा, ठीक है, तो ये हंड्रेड परसेंट फॉल हो गया और इसके बाद और एक डिप लगाएगा करीब दस बीस परसेंट का, तो ये एक सौ बीस परसेंट फॉल हो गया मोमेंटम के अकॉर्डिंग, मतलब जो इसका लास्ट मोमेंटम रहा बाइंग का उसका करीब एक सौ बीस परसेंट फॉल हो गया। तो इस टाइप का मोमेंटम जनरली बन जाता है। तो इस चीज़ को याद रखिएगा, अभी सिर्फ सिक्सटी परसेंट डाउन है, हो सकता है आने वाले टाइम में दस से बीस परसेंट और डाउन आपको देखने के लिए मिल जाए। और बहुत सारे स्टॉक्स के साथ है, ये सिर्फ एक स्टॉक की कहानी नहीं है, ये पहले हो चुका है। 2021 2022 का चार्ट देखिए, जो स्टॉक्स इस टाइप से भागे थे वो स्टॉक जहां से भागना स्टार्ट किए थे उसके भी नीचे जाकर ट्रेड किए हैं और फिर बहुत टाइम तक नहीं निकल पाए हैं। इस चीज़ को याद रखना, अगर गलती से ये स्टॉक उस कैटेगरी में जाता है तो हो सकता है कि आपको दो साल, ढाई साल, तीन साल तक कोई एग्जिट ना मिले। तो शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग मत प्लान करना, क्योंकि जिसका लॉन्ग टर्म का व्यू होगा, जो लॉन्ग टर्म के लिए बाय कर रहा है उसके लिए तो ईजी है होल्ड करना, क्योंकि उसका टाइम फ्रेम ही दस साल पंद्रह साल का है, तो उसको कोई दिक्कत नहीं है। वो यहाँ पर ले ले, चाहे वो दो हज़ार रुपये के लेवल पर ले ले, चाहे वो हज़ार के लेवल पर ले ले, उसके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि वो पंद्रह साल का टाइम फ्रेम लेकर चल रहा है, बीस साल का टाइम फ्रेम लेकर चल रहा है, राइट। तो वो अगर थोड़ा बहुत ऊपर नीचे भी करता है, दस बीस परसेंट तीस परसेंट भी ऊपर नीचे करेगा तो उसको कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, ठीक है। लेकिन आप जब शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग कर रहे हो, ठीक है, तो सबसे पहली बात तो यह है कि शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग हम कर रहे हैं, मतलब शॉर्ट टाइम शॉर्ट टर्म हम देख रहे हैं और करना हमको इंट्राडे है और हमको चार्ट देखना है हर पाँच मिनट में कि कहाँ जा रहा है, तो ये फ़र्क है वहाँ पे, ठीक है। तो शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग इस स्टॉक में नहीं बनता है। फिलहाल सपोर्ट लेवल से बाउंस लिया है, अगर आप ये वाला लेवल ब्रेकडाउन हम करके निकलते हैं तो करीब हम 1400 से लेकर 1300 की रेंज में बहुत जल्द जाने वाले हैं, जैसा इसका प्राइस एक्शन अभी तक बना हुआ है। शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग के लिए मैं रिकमेंड नहीं करता हूँ कि इसको बाय करना चाहिए, लॉन्ग टर्म के लिए आप प्लान कर सकते हो। फिलहाल 40 से 50 परसेंट डाउन है और ये वाला जो लेवल था 60 परसेंट यहाँ पर डाउन था, तो ये बहुत अच्छे लेवल्स हैं। अगर आपको इन्वेस्टिंग करना है तो थोड़ा बहुत क्वांटिटीज़ में आप स्टार्ट कर सकते हो ऐड करना। मेरे अकॉर्डिंग आने वाले टाइम में आपको और भी अच्छे लेवल से स्टॉक दिखा सकता है। बाकी ऐसे किसी भी स्टॉक पर आपको एनालिसिस चाहिए तो स्टॉक का नाम कमेंट कर सकते हो। सपोर्ट या रेजिस्टेंस लेवल्स के लिए आप हमें टेलीग्राम चैनल पर मैसेज कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन चैनल के अबाउट बॉक्स में दिया हुआ है। वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.